Hello guys, welcome to foodie cooking recipe. आज हम बनाएंगे हमारे घर में जैसे थोड़ी थोड़ी सब्जियां कई बार बच जाती हैं तो हम उसे वेस्ट कर देते हैं या फेंक देते हैं। तो आप उन्हीं सब्जियों से आज हम बनाएंगे बहुत ही अच्छी recipe. खाने में बहुत टेस्टी है, बनाने में भी बहुत इजी है और ये झटपट बनकर तैयार हो जाएगी। अगर आप वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। तो चलिए जल्दी से इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने एक कढ़ाई में मैंने पहले ही रिफाइंड ऑयल ले लिया है, एक कड़ची। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, इसके अंदर मैंने एक चम्मच जीरा डाल दिया है। साथ ही मैंने दो बड़े प्याज बड़े स्लाइस में मैंने कट करके इन्हें धोकर अच्छी तरह से काट लिया था। अब देख सकते हैं, देखिए, और एक दो मैंने बड़े आलू लिए थे और चार पांच मैंने हरी मिर्ची। पहले मैं प्याज इसके अंदर डालूंगी। अब हल्का हल्का सा हम सौटे करेंगे प्याज को, हल्का हल्का सा ही फ्राई करना है हमें ऑयल में। इसका कलर हमें डार्क नहीं करना, बस हल्का हल्का सा हम इसे फ्राई करेंगे। इसका हमें कच्चापन ही दूर करना है, डार्क या गोल्डन ब्राउन हमें इसे नहीं करना। अब इसके अंदर मैं डाल दूंगी हरी मिर्ची चार पांच। इसे मैंने हल्का सा कट लगा दिया था बीच में से मिर्ची को। इसे भी इसके अंदर फ्राई करेंगे इसी के साथ। हम एक मिनट के लिए बस इसे फ्राई करेंगे, इससे ज़्यादा हमें नहीं करना। ये सब्ज़ी बनकर इतनी टेस्टी तैयार होती है। अब दो मैंने बड़े टमाटर ले लिए थे, इन्हें भी मैंने रफली चॉप कर लिया था, इसके अंदर मैंने डाल दिए हैं। साथ ही मैंने डाल दिया एक चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची और आधी चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है। मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल लीजिए। अगर आपके बच्चे अगर मिर्ची नहीं खाते तो आप मिर्ची स्किप कर दीजिए। देखिए इस टमाटर सॉफ्ट हो चुकी हैं। यहाँ पर मेरे जो गोभी के परांठे बनाए थे मैंने कल, तो उसके नीचे से जो डंठल बच जाते हैं उसको मैंने कट कर लिया था। दो आलू लिए हैं मैंने बड़े, उनको भी मैंने कट कर लिया है। और साथ ही में मैंने ले लिया है एक शलगम बचा हुआ था तो उसको भी मैंने कट कर लिया। पहले मैंने शलगम डाल दिया है, इसे भी रफली चॉप कर लिया था धोकर। और साथ ही में जो गोभी के डंठल बच जाते हैं उनको भी मैंने डाल दिया है। और दो मैंने आलू डाल लिए हैं, बड़े साइज़ के थे। सभी को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और ये सब्ज़ी बनकर इतनी अच्छी टेस्टी तैयार होती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए। कोई भी सब्ज़ी हम वेस्ट नहीं करेंगे, बस उन्हीं को मिलाकर मैंने ये तीनों चारों चीज़ों को मैंने मिक्स करके अच्छी तरह से एक सब्ज़ी बनाई है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। अब देखिए मैंने इसके इसे 10 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर मैंने इसे कुक होने के लिए रख दिया था। 10 मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा कलर आ गया है सब्ज़ी के ऊपर और ये काफ़ी अच्छी बनकर तैयार हो चुकी हैं।
ऊपर से मैंने धनिया डाल दिया है। देखिए, अब हम इसे सर्व करेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया और इतनी टेस्टी सब्ज़ी बनकर हमारी रेडी हुई है। आप देखिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।